आए जानते हैं वरिष्चिक राशी वालों के बारे में दो हजार चौबीस फेब्री का मैना किस प्रकार व्यतीत होगा तो जितनी भी स्कॉर्पियंस मेरे साथ यहां है जो अपनी जनम पत्रिका के साब से स्कॉर्पियंस चंद राशी यह प्रेडिक्शन उनके लिए संसाइ एक एरिया में देख लेते हैं सबसे पहले मैरेड़न मैरेट कपल में जाते हैं जो मैरेड़न मैरेट कपल जो रिलेशन्शिप में हैं किसी भी फॉर्म में चाहे वो शादी शुदा हो चाहे उनकी शादी ना हुई हो लेकिन कपल है तो हम देखते हैं काफी स्टक फील कर र रहें आसपास और उस वज़े से आप बहुत स्टक फील कर रहें आपको ऐसा लग रहा है कि मैं कहां फस गया हूं या कहां फस्गी हूं तो एक यह वाला महौल बनाव है अगर आप सिंगल हैं अगर आप सिंगल हैं तब तो ऐसा हम आपके लिए नहीं देखते हैं तब हम देखते हैं कि आपके कारिश शित्र में क्या होगा अगर आप single है तो कारेश्षित्र में हम यह देखते हैं कि occupation में हम यह देखते हैं या तो workload बहुत हो चुका है जिसकी वजह से आप stuck feel कर रहे हो क्योंकni बहुत workload है यह भी करना है, वो भी करना है, वो भी करना है बहुत जादा काम कर रहे हो हुआ तो आपको एक टाइम ऐसा है गर से फील हो गार आम स्टक मैं मैं स्टक हो गया हूं यह स्टक हो गई हूं मैंने बहुत सारा काम कर लिया ओ गौड आई यानि कि एक ऐसी फीलिंग कि थोड़ा सा मुझे रेस्ट टाइम मिल जाए या थोड़ा सा मैं फ्री फील करूं और अगर आप बिजनस में हैं पार्टनर्शिप में हैं तो हम यह देखते हैं कि वहां पे कले-कलेश हो रहे हैं कले-कलेश के योग बने हुए आसपास मुझे पेशन्स को सहारा लेना है पेशन्स का सहारा लेना है और संयम के साथ बैठना है और जबी भी बात धैरे की आती है तो लक्षमी जी की अरादना करनी चाहिए आपको पता है लक्षमी में से एक नामे धैरे लक्षमी तो जो लक्षमी जी का सच्चा उपासक होगा ज जब आप वो सब को अपनाते हैं तो लक्षमी रहती हैं आपके पास अगर एक को भी छोड़ देते हैं तो लक्षमी जी चली जाती है तो धैरे लक्षमी भी बहुत बड़ी लक्षमी होती हैं तो आपने ये समझना आए कि धैरे आए मेरे अंदर क्योंकि धैरे भी धन होता है धारन करनी की शक्ती धहरे देता है अगर आपने धहरे होगा तो ही आपको धन धारन करने की शक्ती मिलेगी अन्यता धन आएगा और चला जाएगा तो धहरे तो धहरे से आप सारी चीजों को जीत लेंगे स्टक फिल करेंगे किसी कले कलेश में मत गुसिएगा आपको प्रॉब्लम हो सकती है और घर में कोई कले कलेश हो रहा हो तो अपने आपको थोड़ा डिटाच रखिएगा डोंट गेट इंसाइड अल दाट इस अमेस तो आप इन सब से निकलने के लिए अपने हनुमान जी की अराधना कीजे और उनके इष्ट राम जी को याद करके हनुमान जी को भी स्परण कीजे और इससे भी सुन्दर है कि कृष्ण जी की वो जनमगाथा रोज पढ़ लीजे स्परण कर लीजे जिसमें वो पैदा हुए थे कारागार से और जब वसुदेव जी उनको लेकर भार ने कले तो सारे ताले अपने के आप खुल गए मैं हमेशा बोलती हूँ यह बहुत पावरफुल चाप्टर है इसका रोस उमेरन कीजिए और धीरे धीरे आपके सारे बंधन खुलते जाएंगे वो जो stuck feeling है gone with the window जाएगा चला जाएगा कहीं पे ठीक है तो यह सारी चीज़ें आपकी सुलज जाएंगी focus करें इस पे अब आम आजाते हैं आपका students में तो students को लग रहा है कितना पढ़ाई load, load को नीचे उतारे और आम से day जो आए जा रहा है दिन प्रति दिन जो जो चीज़ें आ रही है mission आ रहा है पढ़ाई में उसको एक एक करके solve कीजे बहुत जादा परेशान नहीं होना है क्योंकि उससे कोई result नहीं है आगे बढ़ते हैं रोगों की तरफ तो रोग पीट में दर्द का हो रहा है कि पीट में आपको काफी severe pain हो सकती है तो अपने back का ध्यान रखना है load जादा नहीं उठाना कोई बच्चा घर में है तो जादा नहीं उठाना जिमिंग वगएरा dumbbells वगएरा उठाना मत कीजेगा क्योंकि आपके पीट पे बला सकते और माईग्रीन काफी तेज सिर्दर्द और नौल ये सब के योग बने हुए तो take precautions अब हम आजाते हैं lucky color की तरफ तो lucky color निसंदे रूप से आ रहे आपके लिए white white color के pushp, white color की धोती आप किसी ब्रामन को धान कर सकते हैं white कपड़े, kurta धोती या kurta pajama आप भ्रामन देव को दान कर सकते हैं दूद दे सकते हैं उनको आपके लिए शुब रहेगा शिवजी की शिवलिंग पे सफेद pushp चड़ा सकते हैं और खीर चड़ा सकते हैं स्मरंड रहे उस दिन एकाच्छी नहों ठीके और इस तरीके से फिर उस खीर को खा भी सकते हैं उनको भोग लगा के और इस तरीके से इस रंग को पुझी बूत कीजिए आपके जीवन में शान्ती का संचार होगा ठीके तो आशाय है ये समय ये महीना आपका धहरे धारन करके प्रेम पूरक व्यतीत हो और आप पॉजिटिवीटी के साथ आगे बढ़ें जो जो मैंने आपको समझाया उसको आप धारन करें और उसी हिसाब से अपने निरनेस महीने में लें जै श्रेराम